तो लास्ट दो तीन दिन से फ्रेंड्स बहुत बिज़ी शेड्यूल चल रहा है। टेन डेज़ वाली क्लास भी चल रही है मेरी क्रीम केक्स की बेसिक टू एडवांस और प्लस साथ में बहुत सारे ऑर्डर्स तो बहुत बिज़ी शेड्यूल चल रहा है। सारे के सारे केक्स मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी वन बाय वन तो ये मेरा फ़र्स्ट केक है जो कि था मेरा वन के जी का बटर स्कॉच फ्लेवर का। तो यहाँ पे मैंने सेवन इंचज़ की टिन में केक को बेक कर लिया था और फिर मैंने कर दी थी इसकी क्रम कोटिंग। तो ये कैरमल सॉस है जो मैं घर पे बनाती हूँ। इसका भी वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ। अभी तक अगर नहीं देखा है तो आप पेज पर जाके देख सकते हो। बहुत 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 ज़्यादा अच्छा टेस्ट करता है जब हम फ्रेशली प्रिपेयर्ड कैरमल घर पे बनाते हैं तो उसकी बात ही और होती है। और यहाँ पे मैंने कुछ चंक्स वगैरह डाल के इसको रख दिया था फ्रिज में क्रम कोट कर करके। तो टोटल थ्री लेयर्स ही थी इस केक में, क्योंकि सेवन इंचेस में वन के जी अगर हम बनाते हैं तो थ्री लेयर्स ही आते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको कर दिया था क्रम कोट और फ्रिज में रख दिया था। फिर मैंने की इसमें फाइनल आइसिंग। तो कुछ कुछ क्वेश्चंस के फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में आपके जवाब भी दूंगी। तो सबसे ज़्यादा जो मोस्ट कहते हैं ना फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जो वीडियोस में रहता है वो स्पंज को लेकर रहता है कि मैं स्पंज कैसे बनाती हूँ। तो स्पंज मेरा प्रोफेशनल स्पंज होता है जो मैं होममेड प्रीमिक्स से बनाती हूँ। उसके लिए अगर आपको कुछ भी डिटेल्स चाहिए हैं तो वो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, नंबर गिवन है, वो हमारी पेड क्लास है। बाकी सब मैं आपके साथ काफ़ी सारी डिटेल की वीडियोस आपके साथ में शेयर करती हूँ। अगर कोई दिल्ली एनसीआर से ऑफलाइन क्लासेस चाहता है तो वो भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकता है। मंथ हर मंथ हमारी ये क्रीम केक्स की क्लास होती हैं, बाकी और भी सारी क्लासेस हमारी मंथली बेसिस पे चलती हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको फाइनलाइजिंग कर दिया था स्क्रैपर की मदद से और ये मैंने यहाँ पे इसका ब्रश से डिज़ाइनिंग कर दी थी इस केक के ऊपर, तो बहुत सुंदर लग रहा था। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनाना था, तो यहाँ पे मैंने ये लिया था टर्क्यूज़ कलर। तो बेसिकली अगर टर्क्यूज़ शेड आपके पास नहीं है तो ब्लू और ग्रीन को अगर आप मिक्स करोगे ना तो वो ऐसा प्यारा सा शेड आ जाएगा। तो मैं पर यहाँ पे टर्क्यूज़ शेड अलग से यूज़ करती हूँ, तो उससे मैं कर रही थी यहाँ पे पैलेट नाइफ पेंटिंग। तो ये छोटा लिया था मैंने और उसमें मैंने ऑल ओवर साइड पे इसकी इसमें कर दी थी पैलेट नाइफ पेंटिंग। तो यहाँ पे मुझे डुअल कलर से पैलेट नाइफ पेंटिंग करनी थी, तो मैंने इसी वाली क्रीम में, इस क्रीम को वेस्ट नहीं किया था, इसमें मैंने डाल दिया था नेवी ब्लू कलर। तो इतना प्यारा शेड एक बन के आ गया था ना, मतलब मैं बहुत ही डार्क सा शेड आ गया था और बिल्कुल ज़्यादा ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत ज़्यादा कलर डालना पड़ा। दो तीन ड्रॉप्स डाले मैंने नेवी ब्लू कलर के, तो उससे बहुत ही ब्यूटीफुल सा एक ये शेड यहाँ पे रेडी हो गया था। तो मैं डुअल शेड से मैंने साइड पे कर दी पैलेट नाइफ पेंटिंग। तो ये एक बहुत ही प्यारा केक बना था। प्यारा तो था ही क्योंकि एक छोटी सी बच्ची ने अपने पापा के लिए स्पेशली उसकी मुझे क्लाइंट ने बताया कि एक अपनी छोटे से बच्ची ने अपने पापा के लिए डिज़ाइन खुद से सेलेक्ट किया है। तो फिर वही बात हो जाती है, फादर्स तो भाई सबके सुपर हीरो होते हैं। तो यहाँ पे डिज़ाइनिंग के लिए मुझे थोड़ा सा ऊपर कुछ टेक्स्ट लिखना था, तो यहाँ पे मैंने पहले टूथपिक से मार्किंग कर ली थी और फिर ब्लैक कलर की क्रीम बनाई और नूर की वन नंबर नोज़ल से यहाँ पे मैंने उसमें मार्किंग कर दिया। तो वो मुझे एक टेक्स्ट लिखना था जो मुझे क्लाइंट ने इमेज भेजी थी, तो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट लिख दिया था। तो सेंटर में लिखना था यहाँ पे हस्बैंड और ऊपर से नीचे लिखना था यहाँ पे पापा। तो ये बड़ा अच्छा सा केक था, क्रिस क्रॉस करके डिज़ाइन था, तो मैंने यहाँ पे, बट ये था कि इसमें बहुत ध्यान से लिखना था कि जो आपके वर्ड्स हैं वो पूरे अच्छे से आ जाएँ। तो यहाँ पे मैंने ये लिख दिया था और फिर गोल्डन डस्ट में मैंने वाटर ऐड किया और मैंने यहाँ पे ब्रशिंग कर दी। तो पहले मैंने गोल्ड फ्लेक्स निकाले थे, वो लगा के देखे, पर मुझे अच्छे नहीं लग रहे थे, तो फिर मैंने गोल्डन डस्ट से इसको कर दिया था। और उसके बाद बस छोटे छोटे क्रीम से हाथ बनाए, कुछ पर्ल्स डाले। एक्चुअली जो क्लाइंट ने मुझे इमेज भेजा था उसमें बहुत सारे पर्ल्स थे, तो मैंने वो भी इसमें पर्ल्स वगैरह ऐड कर दिए थे। तो लास्ट में केक बहुत सुंदर लग रहा था। सो I hope आपको भी अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। अच्छा लगा है तो फिर लाइक शेयर ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching. और किसी भी क्लास की डिटेल के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। Bye bye and take care.